तो आज हम एक Differential equation solve करेंगे। हम देखेंगे कि ये जो है वो हमारा कितने सॉल्यूशन रखता है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन रखता है। और इनिशियल कंडीशन क्या दे रखी है, y zero is equals to zero. अब यहाँ पे देखो two by three d y upon d x y की पावर वन बाई थ्री, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं डी वाई अपॉन वाई की power one by three d x, और इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये हमें किस तरह का मिल जाता है, y ऊपर जाएगा तो y की power minus one by three आ जाएगा। इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा हमारा टू वाई की पावर टू बाई थ्री और ये two by three is equals to x plus integration constant c. तो ये हमें क्या मिल जाएगा, y की power two by three is equals to x plus c. तो अब हम इनिशियल कंडीशन रखेंगे y zero is equals to zero, तो यहाँ पे ज़ीरो ये ज़ीरो, तो c क्या मिल जाएगा हमें, ज़ीरो मिल जाएगा। तो इससे हमें y क्या मिलेगा, y is equals to x की पावर थ्री बाई टू। अगर हम इस मेथड से देखें तो हमें y क्या मिल रहा है, यूनिक सॉल्यूशन मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे ये जो है ना, ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन रखता है। ये जो Differential equation है ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन रखता है। अब देखो यहाँ पे अगर हम y जो है वो ज़ीरो पुट करते हैं, y x is equals to zero, तो इसका डिफरेंशियल क्या आएगा, y डैश, ये भी हमारा क्या आएगा, ज़ीरो। तो ये देखो यहाँ पे हम पुट करें y dash zero, y zero satisfy कर रहा है, तो इसका मतलब ये भी इसका एक सॉल्यूशन है। अभी ये दो सॉल्यूशन मिले हमें। अब हम यहाँ पे देखते हैं इनफाइनाइट सॉल्यूशन कैसे एग्जिस्ट करते हैं। यहाँ पे देखो हमने वाई एक्स किस तरह से डिफाइन कर रखा है, y x is equals to x minus c की पावर थ्री बाई टू। यहाँ पे अगर x जो है वो हमारा c से ग्रेटर है और x अगर हमारा ज़ीरो और c के बीच में है तो हमने क्या ले रखा है, ज़ीरो ले रखा है। ज़ीरो के लिए तो हमने देख लिया। अब यहाँ पे देखो c जो है वो हमारा x से, मतलब जो x है वो c से ग्रेटर है और c हमारा कहाँ से, रियल नंबर से है। तो रियल नंबर हमारे कितने हैं, c के लिए क्या पॉसिबिलिटी है, जितने r में एलिमेंट है, ठीक है। और वहीं x हमारा क्या होना चाहिए, c से ग्रेटर होना चाहिए। अब यहाँ पे देखो x हमारा क्या है, greater than equal to zero है, ठीक है। तो जो है ये c हमारा क्या हो सकता है, तो पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। अगर हमारा c निगेटिव होगा तो ये हमें x प्लस सी, तो भी हमें बहुत सारे सॉल्यूशन मिल जाएंगे। और अगर x पॉजिटिव है तो उसमें, अगर c पॉजिटिव है तो उसमें x भी हमारा पॉजिटिव होना चाहिए। तो यहाँ पे ये c के लिए पूरी r पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब हमने वाई एक्स डिफाइन तो कर लिया, अब हमें क्या करना है कि इसको शो करना है कि ये सॉल्यूशन होगा जो Differential equation हमें दी हुई है, तो ये हमें शो करना है। अब अगर x जो है वो हमारा ज़ीरो और c के बीच में है तब तो हमें y ज़ीरो जो है ज़ीरो मिल रहा है और उसके लिए y डैश x जो है ज़ीरो, ये हमने अभी देखा था जो इसको सेटिस्फाई कर रहा है। अब अगर x जो है वो हमारा ग्रेटर देन c है तब हम क्या देखते हैं, यहाँ पे अगर x हमारा ग्रेटर देन c है तो वाई एक्स क्या है हमारा, x minus सी की पावर थ्री बाई टू, और इसका जब डिफरेंशियल करेंगे तो क्या आएगा, y dash x is equals to three by two x minus c की पावर वन बाई टू, और फिर इसका डिफरेंशियल करेंगे x minus सी का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल करेंगे तो ये हमें क्या मिल जाएगा, two by three y dash x is equals to x minus c की पावर वन बाई टू। अब यहाँ पे देखो ये x minus सी की पावर वन बाई टू है, यहाँ से अगर हम वैल्यू निकालें तो क्या मिलेगा ये हमें, देखो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इधर दोनों तरफ क्यूब रूट ले लेते हैं, तो यह हो जाएगा one by three is equals to x minus c की पावर थ्री बाई टू है, वन बाई थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, ये क्या बचेगा x minus सी की पावर वन बाई टू। तो ये हमारा किसके इक्वल है, y की पावर वन बाई थ्री के इक्वल है। तो ये हमारा यहीं पे आ गया two by three y prime x is equals to y x की पावर वन बाई थ्री, और यही हमें क्या दे रखी है, differential equation दे रखी है। तो इसका मतलब ये जो differential equation जो हमें ये जो फंक्शन दे रखा है ये इस differential equation का सॉल्यूशन होगा, है ना। और यहाँ पे इसके c के ऊपर डिपेंड करता है, यानी अगर हम सी वन लें तो x minus one भी इसका सॉल्यूशन होगा, x minus two, x minus three, इस तरह के ये बहुत सारे सॉल्यूशंस इसके एग्जिस्ट करेंगे। C के पास इनफाइनाइट चॉइस है तो इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेंगे। तो आज के लिए बस इतने। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।